नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
ईडी के समन पर जमकर बरसे Cm Hemant, बोले हमें जेल भेजने की भूल की तो जनता देगी जवाब। ईडी द्वारा समन भेजे जाने पर शनिवार को Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन विपक्ष पर जमकर बरसे। उन्होंने कहा है कि पूर्व की सरकार ने Jharkhand को 20 सालों तक लूटा और आरोप हम पर लगाए जा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि अब आर पार की लड़ाई होगी। सीएम ने कहा, अगर विपक्ष ने हमें जेल भेजने की भूल की तो हम और ज़्यादा मजबूती के साथ उभरेंगे और जनता इसका माकूल जवाब देगी। मुख्यमंत्री शनिवार को चाईबासा में गोइलकेरा के हॉट मैदान में शहीद देवेंद्र मांझी की उनतीसवीं पुण्यतिथि पर आयोजित श्रद्धांजलि सभा को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि जब हम तेजी से चलने लगते हैं, राज्य विकास के पथ पर बढ़ने लगता है तो हमें गिराने का प्रयास किया जाता है। विपक्ष पर प्रहार करते हुए कहा है कि 20 साल तक सरकार चलाने वाले हमें भ्रष्टाचारी बता रहे हैं। उन्होंने कहा है कि हमारी सरकार बनने के एक घंटे बाद से ही उसे गिराने का प्रयास चल रहा है, लेकिन वे सफल नहीं हो पा रहे। हमारी सरकार डरने वाली नहीं है। शारदीय नवरात्र का कलश स्थापना आज। शारदीय नवरात्र का शुभारंभ रविवार 15 अक्टूबर को हो रहा है। इसी दिन कलश स्थापना और माता शैलपुत्री का पूजन होगा। ज्योतिषाचार्य राजेश पाठक बताते हैं कि कलश स्थापना पूजन के लिए सुबह आठ बजे से लेकर दोपहर तीन बजे तक का शुभ मुहूर्त है। पहला मुहूर्त चर मुहूर्त सुबह सात बजकर अड़तालीस मिनट से नौ बजकर चौदह मिनट तक रहेगा। वहीं लाभ मुहूर्त नौ बजकर चौदह मिनट से दस बजकर चालीस मिनट तक, अमृत मुहूर्त दस बजकर चालीस मिनट से बारह बजकर सात मिनट तक और शुभ मुहूर्त दिन के एक बजकर तैंतीस मिनट से दो बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। इसी प्रकार पंचांग के अनुसार अभिजीत मुहूर्त दिन के ग्यारह बजकर चौवालीस मिनट से लेकर बारह बजकर तीस मिनट तक, अमृत काल दिन के ग्यारह बजकर बीस मिनट से लेकर एक बजकर तीन मिनट तक और विजय मुहूर्त दिन के दो बजकर दो मिनट से लेकर दो बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। इसी दौरान अपनी सुविधा को देखते हुए मुहूर्त के अनुसार आप कलश स्थापना कर सकते हैं। पाकिस्तान पर जीत के बाद Jharkhand में जश्न, राज्यपाल और सीएम ने दी बधाई। क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 के एकतरफा मुकाबला में भारतीय टीम ने पाकिस्तान को सात विकेट से करारी शिकस्त दी है। भारत की इस शानदार जीत पर Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने भारतीय टीम को बधाई दी है। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने सोशल मीडिया पर पोस्ट करते हुए सभी भारतीय खिलाड़ियों को बधाई के साथ ही भविष्य में मैचों के लिए अग्रिम शुभकामनाएं भी दी है।
वहीं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी सभी खिलाड़ियों को बधाई दी है। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने पोस्ट करते हुए लिखा है कि वर्ल्ड कप 2023 में भारतीय क्रिकेट टीम ने चिर प्रतिद्वंदी पाकिस्तान के विरुद्ध उत्कृष्ट खेल का प्रदर्शन करते हुए जीत हासिल की है। भारतीय टीम के सभी खिलाड़ियों को बहुत बहुत बधाई और भविष्य के मैचों के लिए अग्रिम शुभकामनाएँ। Jharkhand का हक मांगने पर परेशान कर रहा केंद्र, Cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि केंद्र सरकार Jharkhand का हक मांगने पर हमें एजेंसियों को भेज परेशान कर रही है। एक लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपए से विकास की गति और तेज होगी, पर केंद्र यह पैसा देने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन एजेंसियों की धमकी से प्रदेश का विकास नहीं रुकेगा। सीएम शनिवार को पश्चिमी सिंहभूम के गोइलकेरा में आयोजित शहीद देवेंद्र मांझी के उनतीसवें शहादत दिवस समारोह को बतौर मुख्य अतिथि संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि केंद्र के किसी झांसे में हम नहीं फंसेंगे, अब आर पार की लड़ाई लड़ी जाएगी। भाजपा आदिवासी विरोधी है, यही कारण है कि उसने राज्य के किसी आदिवासी मुख्यमंत्री को पाँच साल का कार्यकाल पूरा करने नहीं दिया है। पाँच हजार होमगार्ड के जवान दुर्गा पूजा में होंगे तैनात। दुर्गा पूजा के अवसर पर विधि व्यवस्था के संधारण के लिए राज्य के 24 जिलों में करीब पाँच हजार होमगार्ड के जवान की तैनाती की जा रही है। दुर्गा पूजा में तैनाती के लिए होमगार्ड जवान के कॉल अप की स्वीकृति भी प्रदान कर दी गई है। स्वीकृति आदेश में यह बताया गया है कि दुर्गा पूजा 2023 के अवसर पर विधि व्यवस्था के संधारण के लिए सभी जिलों के लिए 18 अक्टूबर से 26 अक्टूबर तक कुल 9 दिन के लिए 5000 होमगार्ड की तैनाती की जाएगी। 28 अक्टूबर को सभी होमगार्ड अपने अपने जिलों में योगदान दे देंगे, जहां से जिला पुलिस अधीक्षक द्वारा उन्हें विधि व्यवस्था में संधारण में लगाया जाएगा। बता दें, Ranchi में 400, खूंटी में 100, रामगढ़ में 150, लोहरदगा में 200, गुमला में 250, सिमडेगा में 150, जमशेदपुर में 500, चाईबासा में 150, सरायकेला में 100, धनबाद में 400, बोकारो में 300, पलामू में 200, गढ़वा में 150, लातेहार में 100, हजारीबाग में 250, चतरा में 200, कोडरमा में 300, गिरिडीह में 200, dumka में 250 होमगार्ड तैनात रहेंगे। झामुमो केंद्रीय कार्यालय घेराव करने निकले पंचायत सचिवालय स्वयंसेवकों को पुलिस ने रोका। हरमू मैदान से आक्रोश मार्च के तहत हरमू स्थित Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कैंप कार्यालय का घेराव करने निकले पंचायत सचिवालय स्वयंसेवकों को पुलिस ने बीच में ही रोक दिया। इस दौरान आंदोलनकारी स्वयंसेवकों और पुलिसकर्मियों के बीच झड़प भी हो गई। पुलिस छावनी में तब्दील झामुमो कार्यालय जाने से पहले जब उन्हें रोका गया तो आक्रोशित पंचायत सचिवालय स्वयंसेवकों ने हेमंत सोरेन सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाया। साथ ही वहीं वे धरना पर बैठ गए।
पुलिस मुठभेड़ में घायल नक्सली का पुलिस ने किया रेस्क्यू। कोल्हान में Jharkhand पुलिस का मानवीय चेहरा सामने आया है। पुलिस और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ में घायल एक नक्सली को पुलिस ने न सिर्फ जंगल से बचाया बल्कि उसे बेहतर इलाज के लिए एयरलिफ्ट कर Ranchi भी ले जाया गया। बता दें, पिछले दो दिनों से कोल्हान में नक्सलियों के खात्मे के लिए Jharkhand पुलिस द्वारा केंद्रीय बलों के साथ मिलकर जोरदार ऑपरेशन चलाया जा रहा है। अभियान के दौरान कदम कदम पर पुलिस और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हो रही है, जिसमें नक्सलियों को भारी नुकसान उठाना पड़ा है। Jharkhand को मिलेंगे 827 हाई स्कूल शिक्षक, 16 को मिलेगा नियुक्ति पत्र। लंबे समय से सरकारी नौकरी की आस लगाए 827 हाई स्कूल शिक्षक अभ्यर्थियों की नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा 2016 में आयोजित परीक्षा में विभिन्न विषयों में सफल हुए इन अभ्यर्थियों को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा 16 अक्टूबर को नियुक्ति पत्र वितरित की जाएगी। बता दें, Ranchi के स्वर्गीय रामदयाल मुंडा फुटबॉल मैदान मोराबादी में आयोजित नियुक्ति पत्र वितरण समारोह में Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग से अनुशंसित सभी अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दी जाएगी। इस मौके पर संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम, श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता के अलावे राज्यसभा सांसद महुआ मांझी, Ranchi सांसद संजय सेठ और Ranchi विधायक सीपी सिंह को भी स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के द्वारा आमंत्रित किया गया है। एशियन महिला हॉकी चैंपियनशिप को लेकर खेल विभाग ने जारी किया ट्रॉफी टूर प्रोग्राम। 27 अक्टूबर से राज्य में शुरू हो रहे एशियन महिला हॉकी चैंपियनशिप को लेकर खेल विभाग ने ट्रॉफी टूर प्रोग्राम जारी कर दिया है। इसके तहत राज्य के विभिन्न शहरों में ट्रॉफी टूर का आयोजन किया जाएगा। Jharkhand के विभिन्न जिलों में अलग अलग तारीख को ट्रॉफी टूर का आयोजन किया जाएगा। जानकारी के मुताबिक 13 अक्टूबर को Ranchi में आयोजित होने के बाद 14 अक्टूबर शनिवार को देवघर और गोड्डा में, 15 अक्टूबर को साहेबगंज और पाकुड़ में, 16 अक्टूबर को dumka और जामताड़ा में, वहीं 17 अक्टूबर को धनबाद, बोकारो, सरायकेला और चाईबासा में, 18 अक्टूबर को गिरिडीह, जमशेदपुर, कोडरमा में, 19 अक्टूबर को रामगढ़ और हजारीबाग में, वहीं 20 अक्टूबर को चतरा और पलामू में, 21 अक्टूबर को गढ़वा और लातेहार, वहीं 22 अक्टूबर को लोहरदगा और गुमला, 23 अक्टूबर को सिमडेगा और 24 अक्टूबर को खूंटी में आयोजित किया जाएगा। बुढ़ा पहाड़ में सुरक्षा बलों को उड़ाने की साजिश नाकाम। Jharkhand के लातेहार जिला में बुढ़ा पहाड़ की तराई वाले जंगलवर्ती इलाके से पुलिस ने सात सिलेंडर बम सहित नौ आईडी बरामद किए हैं, जिन्हें निष्क्रिय कर दिया गया है। माना जा रहा है कि माओवादियों ने सुरक्षा बलों को उड़ाने की योजना के तहत बम प्लांट किए थे, लेकिन समय रहते खबर मिल जाने से नक्सलियों के मंसूबे कामयाब नहीं हो पाए। यहाँ गौरतलब है कि सुरक्षा बलों ने करीब एक साल पहले ही बुढ़ा पहाड़ को नक्सलियों से मुक्त कराने का दावा किया था। ऐसे में आशंका है कि बम या तो उससे पहले लगाए गए हो या फिर बुढ़ा पहाड़ से भागने के बाद नक्सलियों का कोई और दस्ता फिर से क्षेत्र में पांव फैलाने की कोशिश कर रहा है।
Jharkhand के बालू घाटों से हटेगी एनजीटी की लगी रोक। 16 अक्टूबर से Jharkhand के बालू घाटों से बालू की निकासी पर लगी रोक हट जाएगी, लेकिन अब भी राज्य के ज़्यादातर बालू घाटों का टेंडर नहीं हो पाया है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की ओर से हर साल मानसून के दौरान 10 जून से 15 अक्टूबर तक बालू के उठाव पर रोक लगी रहती है। हालांकि इस दौरान भी राज्य के कई बालू घाटों से अवैध तरीके से बालू की निकासी होती रही है। राज्य में 435 बालू घाट हैं, इनमें से अब तक केवल 28 घाटों का ही टेंडर हो पाया है। इन घाटों से बालू निकासी के लिए Jharkhand राज्य खनिज विकास निगम द्वारा माइंस डेवलपर ऑपरेटर का चयन किया जा चुका है। हाथी पर सवार होकर आ रही है शक्ति स्वरूपा। शारदीय नवरात्र को लेकर चारों ओर उत्साह चरम पर है। इस साल रविवार 15 अक्टूबर से शुरू हो रहे शारदीय नवरात्र के दौरान मां हाथी पर सवार होकर भक्तों के बीच आ रही है। वहीं उनका गमन मुर्गा पर होगा। हाथी पर मां के आगमन को काफ़ी शुभ संकेत माना जाता है, क्योंकि शास्त्रों में हाथी को न केवल बुद्धि और ज्ञान का प्रतीक माना गया है, बल्कि इसे समृद्धि का रूप में भी माना जाता है। इस दृष्टि से इस बार मां के आगमन को पूरे उत्साह के साथ श्रद्धालु स्वागत करेंगे और कलश स्थापना कर पूरे दस दिनों तक आराधना करते नजर आएंगे। बगैर बिजली कनेक्शन पूजा पंडालों में नहीं जलेगी लाइट। दुर्गा पूजा एवं अन्य त्योहारों के दौरान निर्बाध बिजली आपूर्ति करने में जुटा Jharkhand बिजली वितरण निगम ने पूजा समितियों के लिए पंडालों में अस्थायी बिजली कनेक्शन लेना अनिवार्य कर दिया है। यदि बिजली विभाग के द्वारा अस्थायी कनेक्शन नहीं लिया जाता है तो संबंधित पूजा समितियों के खिलाफ कार्रवाई भी हो सकती है। बता दें, Ranchi प्रक्षेत्र के महाप्रबंधक पीके श्रीवास्तव ने कहा है कि पूजा के दौरान किसी तरह की अप्रिय घटना न हो, इससे बचने के लिए सुरक्षा मानकों को जरूर ख्याल में रखना होगा। इसके लिए विभाग द्वारा प्रतिनियुक्त पदाधिकारियां न केवल निरीक्षण करेंगे बल्कि कनेक्शन की सुविधा भी मुहैया कराएंगे। कैश कांड में फंसे तीन विधायकों पर दल बदल का मामला वापस नहीं। कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी, राजेश कच्छप और बिक्सल नमन कोगाड़ी पर दल बदल का मामला वापस नहीं लिया जा सकता है। पार्टी विधायक दल के नेता आलमगीर आलम की शिकायत पर इन विधायकों पर दल बदल की तलवार लटकी हुई है। इस मामले को एक पत्र लिखकर वापस नहीं लिया जा सकता है। यही कारण है कि आधिकारिक रूप से पार्टी की ओर से इन तीनों विधायकों के खिलाफ चल रहे दल बदल मामले को वापस लेने से संबंधित कोई पत्र नहीं भेज रहा है। हालांकि इन विधायकों की लगातार मांग है कि जब पार्टी ने इनको क्लीन चिट देते हुए पार्टी से निलंबन मुक्त कर दिया है तो दल बदल का मामला भी वापस लिया जाए।
Jharkhand में बीआरपी और सीआरपी की सेवा शर्त नियमावली नहीं बन सकी। समग्र शिक्षा अभियान के तहत राज्य भर में कार्यरत बीआरपी और सीआरपी के लिए सत्रह साल बाद भी सेवा शर्त नियमावली नहीं बन सकी है। पूर्व शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के पदाधिकारियों को पारा शिक्षकों की तरह ही बीआरपी व सीआरपी के लिए सेवा शर्त नियमावली बनाने का निर्देश दिया था। मानदेय वृद्धि व स्थायीकरण के लिए दूसरे राज्यों में लागू नियमावली का अध्ययन कर कार्रवाई करने को कहा गया था, लेकिन जगरनाथ महतो के निधन के बाद मामला ठंडे बस्ते में चला गया। बता दें, बगोदर विधायक ने सदन में भी इस मामले को उठाया था, लेकिन कई बार कैबिनेट की बैठक होने के बाद भी इस पर निर्णय नहीं लिया जा सका। पीएम किसान सम्मान निधि के लाभुकों को मिलेगा आठ हजार रुपये। पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत लाभ उठा रहे किसानों के लिए अच्छी खबर सामने आ रही है। दरअसल मोदी सरकार किसानों को बड़ा तोहफा देने जा रही है। चुनाव 2024 को देखते हुए पीएम मोदी ने पीएम किसान सम्मान निधि योजना की राशि को बढ़ाकर छः हजार के जगह आठ हजार कर सकती है। हालाँकि इसके बारे में अभी कोई आधिकारिक घोषणा नहीं की गई। अगर ऐसा होता है तो किसानों को काफ़ी लाभ मिलेगा। फिलहाल किसान पंद्रहवीं किस्त की राशि का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। न्यूनतम मजदूरी के दायरे में आएँगे डिलीवरी बॉय। Jharkhand के विभिन्न जिलों में कार्यरत स्विगी, जोमैटो, ओला, उबर सहित ऑनलाइन डिलीवरी बॉय भी जल्द ही न्यूनतम मजदूरी के दायरे में लाए जाएँगे। Jharkhand सरकार के श्रम विभाग ने इस दिशा में पहल शुरू कर दी है। Jharkhand देश का पहला राज्य होगा जहां कॉन्ट्रैक्ट या कमीशन पर काम करने वाले कर्मचारियों को भी न्यूनतम मजदूरी के दायरे में लाने की तैयारी की जा रही है। अब तक यह व्यवस्था देश के किसी भी राज्य में नहीं है। श्रम विभाग की ओर से Jharkhand राज्य न्यूनतम मजदूरी परामर्शदात्री परिषद ने एक कमेटी गठित की है। इसमें श्रमायुक्त संजीव कुमार बेसरा, न्यूनतम मजदूरी के निदेशक राजेश प्रसाद, Jharkhand चैम्बर के अध्यक्ष किशोर मंत्री, इंटक के प्रदेश अध्यक्ष राकेश्वर पांडे सहित सी टू बी एम एस व एनटेक के प्रतिनिधियों को शामिल किया गया है। स्कूली बच्चों का बनेगा one nation one student ID. Jharkhand के सभी सरकारी व निजी स्कूलों के सभी बच्चों का one nation one student ID बनेगा। स्कूलों में नामांकित सभी छात्र छात्राओं का automated permanent academic account registry बनेगा। इसके लिए 16 से 18 अक्टूबर तक स्कूलों में विशेष अभियान चलाकर छात्र छात्राओं का अपार आईडी बनाया जाएगा। वहीं स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के सचिव ने इसके लिए सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी और जिला शिक्षा अधीक्षकों को निर्देश दिया है। अभिभावकों से सहमति ली जाएगी। बता दें कि केंद्र सरकार ने न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 में इसके प्रावधान रखा है। केंद्र सरकार ने इसके लिए Jharkhand समेत सभी राज्यों को अमल में लाने का निर्देश दिया है। इसके बाद शिक्षा विभाग ने 16 से 18 अक्टूबर को स्कूल स्तर पर विशेष अभियान के तहत पीटीएम का आयोजन करने का निर्देश दिया है।
सही मतदाता की पहचान में जुटा चुनाव आयोग। चुनाव आयोग सही मतदाता की पहचान में जुट गया है। इसको लेकर चुनाव आयोग ने 27 अक्टूबर से घर घर मतदाता सर्वेक्षण का दूसरा चरण शुरू करने का निर्णय लिया है। इसके तहत आदिम जनजातियों, बेघर लोगों, थर्ड जेंडर, दिव्यांगों और वरिष्ठ नागरिकों के बीच विशेष अभियान चलाया जाएगा। होम टू होम सर्वेक्षण कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए शनिवार को मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने विभिन्न विधानसभा क्षेत्र से आए ईआरओ के साथ बैठक की। बैठक के दौरान पिछले दिनों विभाग के द्वारा हुए सर्वे के बारे में जानकारी दी गई है। मतांतरण कराने पहुँचे ईसाई प्रचारक को ग्रामीणों ने बनाया बंदी। ईसाई मशीनरियों का Jharkhand में मतांतरण का खेल धड़ेल से जारी है। हजारीबाग के दारू प्रखंड उन इलाकों में से एक है जो पिछले छह सालों से मतांतरण का दंश झेल रहा है। शुक्रवार को दारू प्रखंड के दिगवार बंधु टोला में शुक्रवार को बवाल हो गया। मतांतरण को लेकर चलाए जा रहे अभियान से नाराज ग्रामीणों ने शुक्रवार की देर रात धर्म प्रचारक अनुज बेसरा और झूमर चुरचू को बंधक बना लिया। अनुज बेसरा मतांतरण कर चुकी हेमिया देवी पति महेश हेम्ब्रम के बुलावे पर प्रार्थना के लिए बुलाया था। इस दौरान ग्रामीणों को इनकी भनक लग गई और उसे रात में पकड़ लिया गया। धन्यवाद।